करसोग उपमंडल में सेब बाहुल क्षेत्रों में ओलावृष्टि से कृषि और बागवानी को भारी नुकसान हुआ है। यहां बुधवार को दोपहर बाद अचानक मौसम का मिजाज बिगड़ा और ओलावृष्टि शुरू हो गई। इस दौरान करीब 20 मिनट हुई ओलावृष्टि से गेहूं सहित स्टोन फ्रूट और सेब को भारी नुकसान हुआ है। उपमंडल की मेहरन, कांडी स्पनोट, खील, माहूनाग, चुराग, बख्शाड़ आदि पंचायतों के कई क्षेत्रों में लगातार हुई ओलावृष्टि से स्टोन फ्रूट जैसे खुरमानी, पलम, आड़ू, बादाम, नाशपाती सहित सेब की फसल को 50 फीसदी से अधिक नुकसान हुआ है। तेज हुई ओलावृष्टि से पेड़ों से फल और पत्तियां टूटकर जमीन में बिखर गई। यही नहीं, पेड़ों पर टिके फल ओलावृष्टि से जख्मी हो गए हैं, जिसकी बागवानों को बाजार में आधी कीमत भी नहीं मिलेगी। इसके अतिरिक्त उपमंडल के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में गेहूं सहित जौ की फसल खेतों में पककर तैयार थी, जो ओलावृष्टि की भेंट चढ़ गई है। हालांकि रबी सीजन में सामान्य से कम हुई बारिश की वजह से पहले ही गेहूं की सत्तर फीसदी फसल सूखे से नष्ट हो गई है, लेकिन अब जो तीस फीसदी गेहूं की फसल बची थी वह भी ओलावृष्टि से समाप्त हो गई है। इसके अतिरिक्त खरीफ के इस सीजन में बहुत से किसानों ने खेतों में शिमला मिर्च सहित टमाटर, बैंगन, तेज मिर्च की पौध लगाई है, ये भी ओलावृष्टि से बर्बाद हो गई है। ऐसे में किसानों और बागवानों की बची हुई उम्मीदों पर ओलावृष्टि ने कहर बरपा दिया है। किसानों और बागवानों ने सरकार से ओलावृष्टि से हुए नुकसान की भरपाई की मांग की है। उधर मौसम विभाग ने तेरह मई को भी ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इस दौरान प्रदेश के निचले और मध्यम ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ओलावृष्टि और तेज हवाएं चलने की चेतावनी दी गई है। प्रदेश में अभी सोलह मई तक मौसम खराब रहेगा। बागवानी विभाग ने भी ओलावृष्टि की सूचना के बाद फील्ड अधिकारियों को दो दिनों में रिपोर्ट भेजने के आदेश जारी कर दिए हैं। विकास खंड करसोग के बागवानी विभाग के विषय वार्ता विशेषज्ञ नरेश शर्मा ने बताया कि बहुत सी पंचायतों में ओलावृष्टि हुई है। इस बारे में फील्ड अधिकारियों को नुकसान का आंकलन करने के निर्देश दिए गए हैं। यहां से रिपोर्ट प्राप्त होते ही इसे सरकार को भेज दिया जाएगा। ईटीवी भारत के लिए करसोग से रश्मि राज भारद्वाज की रिपोर्ट।